आज की वीडियो में हम एक्जिमा के बारे में बात करने वाले हैं। ये एक त्वचा से संबंधित बीमारी है जिसमें हमारी त्वचा पर इस तरह की समस्या हो जाती है। तो हम जानेंगे इसकी पहचान क्या होती है और इसके लिए कौन सा ट्रीटमेंट किया जाता है या फिर डॉक्टर इसमें आपको क्या मेडिसिन देते हैं। तो पहले हम समझ लेते हैं कि एक्जिमा क्या होता है। देखिए, एक्जिमा में हमें तीन तरह के साइन देखने को मिलते हैं। नंबर वन रेडनेस, यानी कि वो हिस्सा वहाँ से लाल हो जाता है। नंबर टू ब्लिस्टर, यानी कि वहाँ पर छाले भी हो सकते हैं। एंड नंबर थ्री फ्लैकिंग, यानी कि वहाँ पर पपड़ी भी जमा हो सकती है। तो ये सभी साइन आपको देखने को मिलते हैं। और इसका सबसे मुख्य लक्षण या फिर कार्डिनल फीचर है ईचिंग, यानी कि यदि आपको एक्जिमा हुआ है तो आपको ईचिंग ज़रूर होगी। If there is no itching it is probably not eczema, यानी कि यदि वहाँ पर ईचिंग या फिर खुजली नहीं है तो वो एक्जिमा नहीं है। इस डायग्राम से हम इसे समझ लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले है इंस्टेंस ईचिंग, यानी कि यहाँ पर हमें बहुत तेज़ खुजली होती है। ओजिंग और ब्लीडिंग आफ्टर स्क्रैचिंग, यानी कि जब भी आप उसे खुजाते हैं तो वहाँ पर या तो खून निकलता है या फिर वहाँ पर पस निकलता है। और यहाँ पर हमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है, क्योंकि लगातार जो हमारा हिस्सा होता है या फिर जो हमारा घाव होता है वो खुला रहता है। तो इस तरह से यहाँ पर बार बार खुजाने से और बार बार वहाँ की परतें उतरने से स्किन थिकनिंग, यानी कि जहाँ की स्किन होती है वो मोटी हो जाती है और ड्राई स्किन हो जाती है और रेडनेस भी हमें देखने को मिल सकती है। तो ये सभी सिम्टम हमें एक्जिमा के केस में देखने को मिलता है। बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट या फिर इलाज के बारे में। देखिए, एक्जिमा दो तरह का होता है। एक होता है ड्राई एक्जिमा, जिसे कि हम सूखा एक्जिमा भी बोलते हैं, और एक होता है वेट एक्जिमा, जिसे कि हम गीला एक्जिमा भी बोलते हैं। तो दोनों ही केस में अलग अलग मेडिसिन दी जाती है। तो जब भी आप डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर आपको कुछ मेडिसिन देते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं ड्राई एक्जिमा के बारे में, यानी कि सूखा एक्जिमा हो जाने पर डॉक्टर आपको कौन कौन सी दवाएँ देते हैं। देखिए, ऐसे केस में मैक्सिमम ऑइंटमेंट या फिर क्रीम दी जाती है। तो यहाँ पर कौन कौन सी क्रीम दी जाती है? देखिए, ऐसी क्रीम दी जाती है जिसमें कि बेंजोइक एसिड और सैलिसिलिक एसिड पाया जाता है। तो इसके लिए कई सारी क्रीम आ जाती हैं, जैसे कि केरालिन या फिर प्रैगमेटर। तो इस तरह की कई सारी क्रीम डॉक्टर द्वारा पेशेंट को दी जाती है। और इन्फ्लामेशन और ईचिंग, यानी कि सूजन और खुजली को रोकने के लिए बेटनोवेट क्रीम दी जाती है। ये एक स्टेरॉयडल ऑइंटमेंट है जो कि वहाँ पर इन्फ्लामेशन को कम कर देता है और इससे वहाँ पर ईचिंग भी कम हो जाती है। और जब मरीज को बहुत ज़्यादा खुजली होती है तो ऐसे में एक दवा भी दी जाती है। तो इसके लिए यहाँ पर सिट्जिन टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें कि सिट्रिजिन सॉल्ट पाया जाता है। ये एक एंटी एलर्जिक या फिर एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल ईचिंग के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं वेट एक्जिमा के बारे में, यानी कि गीले एक्जिमा के बारे में, या फिर ऐसा एक्जिमा जिसमें लगातार ओजिंग यानी कि पस या फिर खून निकलता रहता है। तो इसके लिए कौन-कौन सी दवाएं दी जाती है? तो इसके लिए यहाँ पर एक स्टेरॉयड मेडिसिन दी जाती है जिसमें कि एक एंटीबायोटिक भी होना चाहिए। तो इसके लिए बेटनोवेट एन क्रीम दी जाती है, क्योंकि ऐसे एक्जिमा में इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसलिए यहाँ पर एक एंटीबायोटिक क्रीम दी जाती है। और इसके साथ में कैलामाइन लोशन दिया जाता है जो कि आपको दिन में तीन बार लगाना होता है। तो इसे जब तक अप्लाई करना होता है तब तक जब तक कि जो वहाँ का हिस्सा है वो पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए या फिर सूख ना जाए। जब मरीज को उस हिस्से में खुजली या फिर ईचिंग होती है तो उसे रोकने के लिए एविल 25 टैबलेट दी जाती है, जो कि एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। इसके अलावा कभी-कभी एरिथ्रोमाइसिन 500 टैबलेट भी दी जाती है, जो कि एक एंटीबायोटिक टैबलेट है। इस टैबलेट का इस्तेमाल इन्फेक्शन को रोकने के लिए किया जाता है, क्योंकि वेट एक्जिमा में इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
तो ये सभी ऐसी दवाएँ हैं जो कि एक्ज़ीमा के केस में इस्तेमाल की जाती है। और देखिए, जिन लोगों को एक्ज़ीमा होता है तो उन्हें किसी भी ऐसे फैक्टर को इस्तेमाल करने से मना किया जाता है जिससे उनका एक्ज़ीमा हो जाता है या फिर एक्ज़ीमा उनका बढ़ सकता है, जैसे कि साबुन, सर्फ। यदि आपके फेस पर एक्ज़ीमा है तो आपको क्रीम पाउडर वगैरह लगाने के लिए मना किया जाता है। और यदि आपके कलाई पर या फिर आपके हाथ में एक्ज़ीमा है तो आपको वहाँ पर घड़ी या फिर कोई भी ऐसी वस्तु बांधने के लिए मना किया जाता है जिससे आपका एक्ज़ीमा बढ़ सकता है या फिर आपका एक्ज़ीमा उस चीज़ से हुआ हो। तो इस तरह से आपको पहले देखना है कि आपका एक्ज़ीमा का कारण क्या है और आपको उस चीज़ को वहाँ से रिमूव करना है या उसे हटा देना है।